नमस्कार, मैं Anju Sharma नाइन्थ कक्षा के kshitij किताब का एक और पाठ लेकर आपके सामने हाजिर हूँ। हमारा आज का पाठ है नाना साहब की Nana Saheb Ki Putri Devi Maina Ko Bhasm Kar Diya Gaya. और इसकी लेखिका हैं Chapla Devi. Chapla Devi द्विवेदी युग की लेखिका हैं। इन्होंने गद्य में अपनी रचनाएं लिखी और ये जो हमारा पाठ है ये एक रिपोर्ताज है। रिपोर्ताज होता है एक प्रकार की रिपोर्ट। रिपोर्ट वैसे तो समाचार पत्रों के लिए लिखी जाती है, लेकिन उनमें साहित्यिकता का अभाव होता है। जो रिपोर्ट साहित्यिक रूप में लिखी जाए उसे रिपोर्ताज कहा जाता है। यह सच्ची घटनाओं पर आधारित होती है। ये घटना उस समय की है जब उन्नीस सौ सत्तावन में धोंडूपंत नाना साहब ने, जो एक क्रांतिकारी नेता थे, अपने साथियों के साथ मिलकर कानपुर में अंग्रेजों पर हमला किया। बहुत से अंग्रेज मारे गए। बदले में अंग्रेजों ने बहुत से भारतीयों को मार दिया, क्योंकि ये जो हमला था ये असफल रहा और इस प्रकार से बहुत से भारतीय पकड़े गए। और जब वो लोग वहां से भाग गए तो अंग्रेज सिपाही नाना साहब को पकड़ने के लिए उनके महल बिठूर की ओर रवाना हो गए। बिठूर में पहुंचकर जब उन्होंने देखा तो नाना साहब वहां से भाग चुके थे, लेकिन जाते-जाते अपनी छोटी बेटी मैना को अपने साथ ले जाना भूल गए। मैना महल में ही रह गई। मैना एक बहुत ही साहसी, निडर, आत्मविश्वासी, अपने देश के लिए मर मिटने वाली लड़की थी। किसी भी परिस्थिति का सामना वो डट कर करती। अब जब महल को चारों तरफ से अंग्रेजों ने घेर लिया था, मैना पर उसका क्या प्रभाव पड़ा? क्या मैना भी पकड़ी गई? अंग्रेजों ने मैना के साथ क्या सलूक किया? इस सब के बारे में हम जानेंगे हमारी अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।